ओम स्यंति हम सबी को भावा ने अपने महानकारिय की महानज्मेधारी दी है जरूर उसने हमें योग्य सम्झा होगा और वो महानकारिय करने के लिए उसने हमें शक्तियां भी दी, सर्व खजाने भी दीए ताकि हम दुख्यों के दुख दूर कर सकें जो अश्यान्त हैं उन्हें स्यान्ती दे सकें उन्हें स्यान्ती का मार्ग दिखा सकें जो परिशान हैं उन्हें स्रेश्यान में इस्थित कर सकें बावा ने हमें सर्व खजाने प्रदान किये हैं हम गिर्तो हुवो को उठाएं गिराने वाले तो संसार में अनेक है और जो दूसरों को गिराते हैं वो स्वयम कभी स्थेश्टि स्थिटी को प्राप्त नहीं कर सकते जो दूसरों को आगे बढ़ने से रोकते हैं, दूसरे आगे बढ़ रहे हों और वो परिशान होते हैं कि हमारा क्या होगा, नाम तो इनका हो जाएगा, ये आगे बढ़ जाएंगे, ऐसी आत्माएं सदा ही पीछे रहेंगी, भले ही उन्हें पद पोजिशन बड़ा मिल जाए लेकिन संगम युग पर पद पोजिशन नहीं, स्रेश्टि स्थिती की सीट पर बैठना एक महान प्राप्ती है, जिसने संगम युग पर अतिंद्रिये सुखों में जीवन जीना सीख लिया, जिसने संगम युग पर बाबा के महान कारियों को पूर्ण करना सीख लिया, जि वो महान है मैं एक उधारन देता हूँ बाबा हमेशा कह रहे हैं चाहे कोई कैसा भी हो तुम सभी के लिए सुभावना रखो बहुत बड़ी बात बाबा ने कही चाहे रावन से भी हजार गुना बड़ा कोई तुमारा दुस्वन हो तुम उसके लिए भी सुभावना रखो हम सोचने लगते हैं हम ऐसा क्यों रखें भला ऐसा हो सकता है क्या लेकिन हमें सोचना ये चाहिए कि ये भगवान की आज्या है और उसकी आज्याओं का पालन करने में हमें बहुत बल मिलता है हमारा खल्यान होता है हमारे द्वारा सेवाइं होती हैं क्योंकि आने वाले समय में सेवाइं केवल भासन से नहीं सेवाइं उनके द्वारा होंगी जिनोंने स्वयम में सर्व खजाने जमा किये होंगे जिनका चित दोसरों के लिए सुभावनाओं से भर गया होगा जो योग-युक्त रहकर इसंसार से उप्राम हो गए होंगे, वेहद के वैराग में आगए होंगे, तो हमें आने वाले समय की चुनोतियों को सुविकार करने के लिए अपने को हर तरप से समेट कर व्यर्थ से मुक्त रखते हुए, अब सर्व खजाने जमा कर देने हैं. मैं कहूंगा हे बाबा की बुद्धिमान आत्माओं, जिने सद्विवेक प्राप्थुवा है वे आत्माएं, अब संसार को देने के लिए तैयार हो जाएं. ऐसा समय भी आएगा, जब हमें सेकिन में बीजरूप बनना पड़ेगा. इससे हमसे बहुत अधिक शक्तियां चार ओर वाइब्रेट होंगी. और ये शक्तियां अनेक चीजों को परिवर्तित करेंगी. जैसे सस्त्र से सस्त्र को काटा जा सकता है, जैसे युद में विमान को विमान से गिरा दिया जाता है, वैसे ही हमारे स्रेष्ट वाइब्रेशन्स, लोगों के निगेटिव वाइब्रेशन्स को बहुत जल्दी, बहुत जल्दी सेकिंड्स में समाप्त कर देंगे. बस जरूरत इस बात की है कि हम अपने स्रेश्ट संकल्पों में, अपनी सुखभावनाओं में शक्तियां भरें, योग की शक्ति, प्योरिटी की शक्ति, सुखभावनाओं की शक्ति, प्रेम की शक्ति, तो आज सारा दिन हम बार-बार सेकिंड में बीजरूप होने की प्रैक् इस्थिर हो जाना और ये काम वही कर सकेंगे जो लंबा काल स्वैम को व्यर्थ से मुक्त रखेंगे जो स्रेशंकल्पों में रमन करते हैं वही सब संकल्पों को सेकिन में समेट कर बीजरूप हो जाते हैं तो आज बार-बार भाबा के स्वरूप पर बुद्धी को इस्थिर करेंगे और फेल करेंगे भाबा से रंग विरंगी किर्णों की पिछकारी शक्तियों की पिछकारी मेरे उपर पड़ रही है ओम स्याग्ण